Hello friends, welcome back to my channel. आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ दोस्तों आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए और आपके परिवार के लिए बहुत ही हेल्दी एक breakfastrecipe लेकर आई हूँ, semiya upma, जिसे मैंने सिर्फ एक टेबलस्पून देसी Ghee Mein Banaye, जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, न्यूट्रिशियस है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। बहुत कम समय भी लगता है इसे बनाने में। उम्मीद करती हूँ आपकी रेसिपी पसंद आएगी। पसंद आए तो उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए मेरे किचन में और बनाना शुरू करते हैं semiya upma. तो देखिए, semiya upma बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में मैंने यहाँ पर डाल दिया एक टीस्पून देसी घी। जैसे ही वो हल्का सा मेल्ट होना शुरू होगा, अब मैं यहाँ पर डाल दूँगी दो कप semiya. तो आप चाहें तो यहाँ पर कच्चे semiya भी ले सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी जो यहाँ पर semiya लिया है वो ऑलरेडी रोस्टेड है। आप चाहें तो कच्चे भी ले सकते हैं, बट आपको इतना ध्यान रखना है कि उसे अच्छे तरीके से रोस्ट कर लीजिएगा इस टाइम पे। तो यहाँ पर ये ऑलरेडी रोस्टेड है। इस तरीके से रोस्ट करेंगे ना अगर आप, तो उसमें बहुत अच्छा एक महक भी आएगा और आपका उपमा भी बहुत अच्छे तरीके से बनकर रेडी होगा। तो मैं इसे तीन से चार मिनट के लिए रोस्ट कर लूँगी और ताकि इसमें एक अच्छा सा खुशबू आ जाए। ध्यान रखना है इसका कलर चेंज ना होने दें। तो आप जब इसे रोस्ट करें तो इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पे कंटिन्यूसली चलाते रहें। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे तीन से चार मिनट के लिए रोस्ट किया है। आप देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। तो बस मैं इसे अब कढ़ाई से निकाल लूँगी और एक प्लेट में रख दूँगी ताकि वो ठंडा हो जाए। तब तक हम यहाँ पर दोबारा से एक टीस्पून देसी घी डालेंगे, क्योंकि अब हम यहाँ पर थोड़े बहुत नट्स फ्राई करेंगे। तो जैसे कि यहाँ पर मैं आठ से दस काजू है ये वो फ्राई कर रही हूँ। आपको कौन से ड्राई फ्रूट्स पसंद है आप वो ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर किशमिश का भी यूज़ कर सकते हैं, बादाम का भी यूज़ कर सकते हैं, पिस्ते का भी यूज़ कर सकते हैं, तो ये आपके ऊपर है। तो मैं इसे दो तीन मिनट के लिए और फ्राई कर लेती हूँ। देखिए यहाँ पर जो काजू है वो फ्राई हो गया है। अब हम यहाँ पर डाल देंगे दो सूखी लाल मिर्च। इसे भी डाल के थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे कुछ सेकंड्स के लिए। जैसे ही ये रोस्ट हो जाएगा तो अब हम यहाँ पर डालेंगे एक टीस्पून राई के दाने। तो यहाँ पर सरसों के दाने मैं डाल देती हूँ एक टीस्पून, और उसी के साथ साथ हम यहाँ पर डालेंगे एक टीस्पून उड़द की दाल। तो उड़द की दाल जिसे हम लोग इडली वगैरह बनाते हैं ना, वो भी डाल दी है एक टीस्पून। उपमाओं में उड़द की दाल का जो छौंका लगता है ना, उसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इसे हम कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई करेंगे। ध्यान रखिएगा दाल का ज़्यादा कलर चेंज मत करिएगा। तो यहाँ पर कुछ सेकंड्स के लिए मैंने फ्राई कर दिया है बढ़िया तरीके से इन सबको। और अब हम यहाँ पर डालेंगे अपनी हरी मिर्च और अदरक। तो मिर्च आप कैसा पसंद करते हैं, कम ज़्यादा उसी हिसाब से एडजस्ट करेगा। तो यहाँ पर मैंने तीन हरी मिर्च है जिसे मैंने बारीक इस तरीके से चॉप कर लिया था, और एक टेबलस्पून मैंने यहाँ पर डाला है अदरक, जिसे बिल्कुल बारीक बारीक महीन मैंने चॉप कर रखा था। ध्यान रखना है पेस्ट नहीं डालना है, अदरक को आप इसी तरीके से चॉप करके डालिएगा। और दूसरी बात, उपमाओं में अदरक का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, तो अदरक थोड़ा अच्छी तरीके से डालिएगा। और उसी के साथ साथ अब मैंने यहाँ पर डाल दिया है एक प्याज।
प्याज को भी बारीक स्लाइस किया है, बारीक बारीक चॉप किया है, सॉरी स्लाइस नहीं करना है, चॉप करना है। और उसको भी अब हम फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे। इस तरीके से बीच बीच में आप चलाते रहिएगा। प्याज का ज़्यादा कलर आपको डार्क नहीं करना है, प्याज को आपको सॉफ्ट करना है, बस उतना ही काफ़ी है। तो मैं इसे फ्राई कर लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए तीन से चार मिनट लगा है, प्याज भी सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं कैरेट। तो यहाँ पर मैंने आधा कप कैरेट है जिसे बिल्कुल बारीक मैंने चॉप कर लिया था। आप चाहें तो ग्रेट करके भी डाल सकते हैं या फिर आप अपने चॉपर में भी चला सकते हैं। आधा कप काफ़ी है। यहाँ पर आज मैं सिर्फ कैरेट यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर फ्रेंच बीन्स यूज़ कर सकते हैं या फिर हरे मटर यूज़ कर सकते हैं, तो ये आपके ऊपर है। आप चाहो तो यहाँ पर आप आलू का भी यूज़ कर सकते हैं। तो वेजिटेबल आप अपने इच्छा अनुसार आपको क्या पसंद है आप यहाँ पर ऐड कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर कैरेट को भी मिक्स कर दिया है। दो मिनट के लिए बस फ्राई करना है, कैरेट को ज़्यादा पकाना नहीं है क्योंकि कैरेट थोड़ा क्रंची अच्छा लगता है। सिर्फ दो मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पे इसी तरीके से छोड़ देंगे, बीच बीच में चेक करेंगे। तो देखिए बहुत ही क्विक रेसिपी है दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आ रही होगी। ब्रेकफास्ट में आप इसे बनाइए, बहुत हल्का फुल्का सा नाश्ता होता है। आपको ऐसा लगेगा कि नहीं कि आपने सुबह बहुत ज़्यादा ओवर कुछ खा लिया है, कुछ भी नहीं है, बहुत हेल्दी हो जाता है ये और बहुत कम समय में ये बनकर रेडी होता है। वन फोर टीस्पून यहाँ पर मैंने हल्दी डाल दिया है। हल्दी डालना ऑप्शनल है, नहीं डालेंगे तो भी कोई टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा आपके। मैंने यहाँ पे एक अच्छे कलर आने के लिए हल्दी का यूज़ किया है। मिक्स कर दिया है इसे और अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे पानी। तो मैं आपको बताती हूँ कि किस हिसाब से आपको यहाँ पर पानी का यूज़ करना है। दोस्तों अगर आपको अच्छा लग रहा है ये वीडियो ना तो अपने घर में ज़रूर इसे ट्राई करिएगा और बताइएगा मेरे कमेंट बॉक्स में लिखकर कि ये आपकी रेसिपी कैसी आई है। तो देखिए यहाँ पर मैंने मिक्स कर दिया है, दो मिनट के लिए काफ़ी है अभी। तो चलिए अब इसमें हम लोग पानी ऐड कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं तीन कप पानी का यूज़ कर रही हूँ। जिस कप से आपने अपने सेमियों को नापा है उसी कप से ही आपको यहाँ पर पानी ऐड करना है। तो यहाँ पर दो कप semiya के लिए मैं यहाँ पर तीन कप पानी ले रही हूँ। तो यहाँ पर ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पानी था, पानी डाल दिया है, तीन कप है ये। नमक आप स्वाद के अनुसार डालिएगा, पर ध्यान रखिएगा semiya वगैरह में नमक थोड़ा बिल्कुल केयरफुल होकर डाला करिए क्योंकि semiya में है ना नमक बहुत जल्दी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो बिल्कुल ध्यान से थोड़ा थोड़ा करके डालिए, मिक्स करिए और चक्कर देखिएगा, मतलब इस तरीके से आपको यहाँ पर नमक को ऐड करना है। तो नमक अपने स्वाद के अनुसार ऐड करिएगा। यहाँ पर मैं थोड़ा सा शुगर डाल रही हूँ ताकि सारा फ्लेवर बैलेंस हो जाए। तो वन फोर टीस्पून बस वन टीस्पून यहाँ पर मैं थोड़ा सा डाल दूँगी शुगर, ताकि एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। हाई फ्लेम पे अब आपको इस पानी को उबालना है, तो उबाल लेते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा शुगर डाल दिया है और हाई फ्लेम पे अब इसका अच्छा सा बॉईल आने का वेट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये उबलना शुरू हो गया है। जैसे ही ये उबलना शुरू होगा तो अब हम अपने डाल देंगे रोस्ट किए हुए देसी घी में बढ़िया से semiya. तो यहाँ पर semiya डाल दिया है। जब आपका पानी अच्छी तरीके से बॉईल हो तभी आपको यहाँ पर semiya को डालना है। पूरा semiya डाल दिया है और अब आपको हाई फ्लेम पे ही इसका पानी थोड़ा सा ड्राई आउट करना है। मैं बताती हूँ किस तरीके से करना है। देखिए सबसे पहले आपने मिक्स कर दिया है। इस रेसिपी में आपको पानी का जो मेजरमेंट है बहुत ध्यान रखना है, क्योंकि अगर आपने ज़्यादा पानी डाल दिया ना तो आपके जो semiya हैं बिल्कुल मैश्ड हो जाएंगे, घुट जाएंगे, बिल्कुल खिले खिले नहीं बनेंगे। तो इसलिए दो कप semiya के लिए तीन कप पानी बिल्कुल परफेक्ट है। हाई फ्लेम पे आपको इसको इस तरीके से उबालना है। तो आप देख सकते हैं कि ऊपर से पानी काफ़ी कम हो गया है। फ्लेम को बिल्कुल लो पे ले आइए और ढक दीजिए इसे कम से कम तीन से चार मिनट के लिए, ताकि ये अच्छी तरीके से फूल जाएं, पक जाएं और जो जितना भी पानी है वो सारा इवेपोरेट हो जाए। तो देखिए यहाँ पर तीन चार मिनट के बाद आप देखिए यहाँ पर जो हमारा semiya है बहुत अच्छी तरीके से पक गया है, पानी भी सारा इसका इवेपोरेट हो गया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी नीचे चिपका नहीं है, अभी भी आप देख सकते हैं हल्का सा मॉइस्चर है। इतना ही काफ़ी, आप इसको ज़्यादा ड्राई मत करिएगा क्योंकि जब ये ठंडा होगा ना ये और भी ज़्यादा ड्राई हो जाता है। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़े से फ्रेश ग्रेटेड कोकोनट। यहाँ पर वन फोर्थ कप डाला है मैंने, डाल दिया और इसको मिक्स करिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। कोशिश करिएगा कि फ्रेश कोकोनट ग्रेट करके ही डालें, बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। और बस यहाँ पर मैंने गैस को कर दिया है ऑफ और इसे अब मैं थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी ढककर, ताकि ये ना अच्छी तरीके से और खिले खिले से बन जाए।
तो अगर आपको ये सिंपल breakfastrecipe पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। और मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर भूल गए हैं तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए अगली और अच्छी रेसिपी के साथ आऊँगी, तब तक के लिए बाय बाय।